गंगा जमनी तहजीब के अक्कास Urdu Service की नशरियात आप ऑल इंडिया रेडियो की नेबरहुड सर्विस वन से समाअत कर रहे हैं। ये नशरियात डी आर एम एक हज़ार इकहत्तर, news on A I R app और डी डी फ्री डिश पर भी दस्तियाब हैं। ये ऑल इंडिया रेडियो की Urdu Service है। डी आर एम एक हज़ार इकहत्तर mobile app, news on A I R, D D free dish के अलावा A I R world service Urdu YouTube पर हम आपसे मुखातिब हैं। पेश खिदमत है प्रोग्राम सेहत और ज़िंदगी। सेहत और ज़िंदगी सिलसिले के तहत hello doctor live phone in program लेकर आपका मेज़बान नईम हाजिर खिदमत है। आप तमाम सामीन का इस प्रोग्राम में खैर मकदम है। इस प्रोग्राम में आज हम बातचीत करेंगे बढ़ती सांस से मुतालिक बीमारियां और Covid वबा। हमारे एक्सपर्ट हैं Dr Lokaish kumar गर्ग। आप सीनियर पल्मोनोलॉजिस्ट हैं, चेस्ट और टीबी स्पेशलिस्ट भी हैं। तो सबसे पहले तो Dr Lokaish kumar गर्ग साहब, हम आपका इस्तकबाल करते हैं अपनी स्टूडियो में।
Thank you.
और चूँकि Covid वबा की अगर बात की जाए तो आज भी वही दुश्वारियाँ, वही परेशानियाँ हैं जो अब से दो साल पहले थी, और लोग अवेयर हुए हैं और उनके अंदर काफ़ी बेदारी आई है। लेकिन हमारे प्रोग्राम का मकसद यही है कि तमाम आवाम को जो है इस बीमारी के मुतालिक अवेयर किया जाए और बेदारी पैदा की जाए ताकि वो इस वबा से महफूज रह सकें। इसके अलावा सांस से मुतालिक जितनी भी बीमारियां हैं उनके मुतालिक हम इस पे बातचीत आपसे करेंगे। सामीन, इस हवाले से आप भी मालूमात हासिल कर सकते हैं हमारे एक्सपर्ट से। उसके लिए हमारा फ़ोन नंबर नोट कर लीजिए, zero double one two three four two one two six zero. Phone number एक बार फिर सुन लीजिए, सिफर एक एक दो तीन चार दो एक दो छः सिफर। रहेगा इंतज़ार हमें आपके फ़ोन कॉल का। चलिए तो प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं बाकायदगी से, और डॉक्टर साहब से सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे, जो पहले Covid वबा यानी कोरोना का डेल्टा वेरिएंट था, उसके मुकाबले में जो ओमिक्रॉन है इसमें क्या फ़र्क है, उसके मुतालिक थोड़ा सा बताइए, उसके साइन और सिम्टम्स क्या हैं ताकि सभी ये जान सकें किस तरह से वो मुख्तलिफ है और हम कैसे उससे बच सकते हैं।
नमस्कार, आ, मैं Dr Lokaish kumar गर्ग आज आपके सामने बात करूंगा ओमिक्रॉन के बारे में। ओमिक्रॉन और डेल्टा वायरस जो हैं, दोनों में डिफरेंस मेनली यह है, जो अभी तक हमने सबने देखा है कि ओमिक्रॉन हाईली इन्फेक्शियस है, हाईली कंटेजियस है।
जी।
इसका मतलब है कि फैलता बहुत जल्दी से है और इसकी जो केसेस डबलिंग टाइम है टू टू थ्री डेज है as compare to delta wave.
ji.
Delta में चार से पाँच दिन में फैल रहा था, डबलिंग हो रहे थे केसेस, ये दो से तीन दिन में ही केस डबल हुए हैं।
जी।
हाईली इन्फेक्शियस रहे, कम्युनिकेबल बहुत ज़्यादा है, लेकिन सिविरिटी अब तक जो नोटिस की है बहुत कम है as compare to delta wave.
जी।
Second wave में सब हाहाकार मच गया था, बहुत बुरा हाल था, हॉस्पिटलाइजेशन एकदम से बढ़ गए थे, ऑक्सीजन लोगों का कम हो रहा था। तो थर्ड वेव में हमने जो ओमिक्रॉन के केसेस देखे हैं तो मेनली ये इन्वॉल्व करता है हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को और ब्रोंकस को।
जी।
तो इसमें जो सिम्टम्स आते हैं, पहले सबसे पहले फीवर आता है, फीवर हाई ग्रेड हो सकता है, हंड्रेड टू हंड्रेड थ्री भी जा सकता है, डिपेंड्स ऑन हमारी इम्यूनिटी के ऊपर।
जी। जी।
उसके बाद गला चोक होता है, गला पकड़ता है, लोग कंप्लेन करते हैं गले में पेन है, गल, बोला नहीं जा रहा, खराश है, इस तरह के सिम्टम्स ज़्यादा आते हैं।
जी।
खांसी तो दोनों कॉमन है सब में। ये देखा गया है कि लंग्स को इन्वॉल्व नहीं कर रहा, मेनली अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, नाक कान गला और ब्रोंकस, इसको इन्वॉल्व किया है, लंग्स को इन्वॉल्व नहीं किया।
जी। जी।
तो लंग्स को इन्वॉल्व नहीं करने की वजह से लोगों का जो ऑक्सीजन लेवल है वो मेंटेन रहा है। तो ओमिक्रॉन के केसेस में लंग्स इन्वॉल्व नहीं हुए हैं तो ऑक्सीजन पूरा मेंटेन रहा है, हॉस्पिटलाइजेशन कम रहा है।
जी।
अभी हम जो देखेंगे रोज़ डाटा आता है कि इतने पेशेंट की डेथ हुई को, Covid की वजह से या इतना हॉस्पिटलाइजेशन है, वो जनरली अदर डिजीज़ के पेशेंट्स हैं मोस्टली, जिनको अदर कोमॉर्बिडिटी हैं, लाइक लिवर की डिजीज़ है, हार्ट फेलर है, मल्टी ऑर्गन फेलर है, निमोनिया है या किसी कॉम्प्लिकेटेड कोई सर्जरी हुई है, इस तरह के पेशेंट्स हैं मोस्टली जो एडमिट किसी और वजह से हुए और Covid उनका पॉजिटिव आया, तो Covid पॉजिटिव है तो उनकी डेथ भी Covid में ही मानी जाएगी।
जी। जी। हम्म।
तो इस तरह के पेशेंट्स ही मोस्टली इस बार हॉस्पिटलाइज हुए हैं। और नॉर्मल हम हमने अपना भी हॉस्पिटल्स में भी देखा कि हॉस्पिटलाइजेशन रेट बहुत कम रहा है।
जी। जैसे आपने अभी ये बताया कि गले में तकलीफ़, खांसी, बुखार, ज़ुकाम, ये आमतौर पे जो वायरल फीवर हो जाता है उसमें भी ये सब परेशानियाँ होती हैं जब मौसम ख़ास तौर पे तब्दील होता है उस वक्त में, तो किस तरह से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं?
देखो, नॉर्मल फ्लू हर साल होता है, पहले भी होता रहा है कि स्पेशली विंटर्स में फ्लू, जैसे बोलते हैं सर्दी लग गई, ठंड लग गई या कुछ गलत खा लिया तो उसको पेशेंट को फीवर आता था।
जी। हम्म।
फीवर जनरली चार पाँच दिन रहता था।
जी।
इस बार फीवर हमने देखा है कि ओमिक्रॉन की में जो फीवर है एक या दो दिन रहा है और सबसाइड ऑटो नॉर्मल पैरासीटामोल वगैरह लेने से ही सबसाइड हो गया है।
हम्म। जी।
और पेशेंट दो दिन में ही बहुत अच्छा फील करता है। इवन पेशेंट मेडिसिन लिए हैं नहीं लिए हैं, लेकिन दो दिन तीसरे दिन से काफ़ी अच्छा फील करता है।
जी।
और नॉर्मल फ्लू में जनरली पाँच छः दिन लग जाते हैं, तो ये डिफरेंस है।
हम्म। अच्छा, अच्छा।
और बॉडी पेन बहुत ज़्यादा रहता है नॉर्मल फ्लू में।
जी। सामीन, जैसे कि आपको मालूम है कि आज हम बातचीत करें अपने प्रोग्राम में बढ़ती सांस से मुतालिक बीमारियां और Covid वबा। आज हमारे एक्सपर्ट हैं Dr Lokaish kumar Garg, senior pulmonologist, chest and TB specialist हैं आप, और इस मुतालिक आप भी मालूमात हासिल कर सकते हैं हमारे एक्सपर्ट से। हमें बराह रास्त स्टूडियो में फ़ोन कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है 01123421260। और इस बीच में एक कॉलर मौजूद हैं लाइन पर, उनसे बात कर लेते हैं।
हेलो।
हाँ जी हेलो।
जी हेलो, कौन साहब बात कर रहे हैं?
सर नमस्कार सर, मैं खरसोद कला जिला उज्जैन से असलम खान दुलावत बोल रहा सर।
जी आदाब अर्ज़ असलम साहब और खैर मकदम है आपका। क्या जानना चाहते हैं आप?
हाँ सर शु, शुक्रिया सर। सर मेरा सवाल है सर कि मुझे सर कोरोना हुआ था मई में, अप्रैल मई में सर।
अच्छा,
हाँ, जिसके बाद मेरे सर लंग्स वगैरह तो ठीक हो गए, परंतु और भी जानना चाहता हूँ कि इसका मतलब संक्रमण गया कि नहीं।
क्या एहतियात रखनी चाहिए? हम्म,
कोरोना हुआ था, कोरोना हुआ था सर, तो अब मैं पूरी तरह फिट हूँ कि नहीं, ऐसे कौन से टेस्ट करवाऊँ सर? ये
ये आप पिछले साल की बात कर रहे हैं या उससे पहले वाले साल की बात कर रहे हैं?
ये अभी अभी ये सर ये अप्रैल गया ना इक्कीस का सर।
जी जी, 2021 की बात कर रहे हैं हम।
हाँ हाँ इक्कीस वाली।
यदि अभी यदि अभी आपको कोई ऐसा सिम्टम्स नहीं है, यानी कि चलने पे सांस नहीं फूलता है, खांसी नहीं रह रही है, है ना, तो आपको कोई भी टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ नहीं ऐसा कुछ भी नहीं होता, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं होता सर।
यदि किसी पेशेंट को Covid होने के बाद सांस फूलता है और खांसी लगातार रह रही है या कोई और भी सिम्टम्स है, वेट लॉस हो रहा है, तो उसका हमें पीएफटी टेस्ट होता है, पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, वो करा सकते हैं। लंग की कैपेसिटी चेक कर सकते हैं कि लंग हमारा कितना वर्क कर रहा है, लंग की एफिशिएंसी क्या है, तो पीएफटी टेस्ट बोलते हैं हम। पर आपके केस में आप बता रहे हो बिल्कुल फिट हो, कोई सिम्टम्स नहीं है, तो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है।
चलिए, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो एक बात ये और जानना चाहते थे इसी हवाले से, अक्सर व बेशतर यही कहा जाता है कि कोरोना हुआ, पॉजिटिव हुआ पेशेंट, उसने दवा ली और आराम किया, उसके बाद वो सिम्टम्स जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। तो क्या ज़रूरत टेस्ट की रहती है कुछ मरीज़ों को भी?
अभी गवर्नमेंट की जो गाइडलाइंस है कि टेन डेज का होम आइसोलेशन एडवाइस किया गया है जो Covid पॉजिटिव आए, और जो टेन डेज जो काउंट होते हैं जिस दिन से टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई होती है उस दिन से माना जाता है।
जी। हम्म। हम्म।
और गवर्नमेंट कहती है कि रीटेस्टिंग की ज़रूरत नहीं है यदि आपको कोई सिम्टम्स नहीं है।
हम्म। अच्छा।
दस दिन के अंदर यदि आपको कोई मतलब पूरे होने के बाद कोई फीवर नहीं है, कोई सांस नहीं फूल रहा और कोई कफ नहीं है, तो आपको रीटेस्टिंग की ज़रूरत नहीं है,
हम्म। ज़रूरत नहीं है, आप अपने काम पे जा सकते हैं, वापस।
जा सकते हैं दस दिन के होम आइसोलेशन के बाद।
जी जी। अच्छा, सांस से मुतालिक चूँकि बीमारियों की बात हो रही है तो यहाँ हम बात करेंगे दमे के हवाले से, जिसको एज़मा भी कहा जाता है और कहा तो यूँ भी जाता है कि दमा दम के साथ जाता है, लेकिन ये कितनी इसमें सच्चाई है या मिथ है, इस हवाले से कुछ आप बताइए। सांस की जो बीमारी होती है।
देखो, जो आस्थमा है, आस्थमा एक एलर्जिक डिसऑर्डर है।
जी।
जो भी पेशेंट मोस्टली जिनमें फैमिली हिस्ट्री होती है उनको आस्थमा होता है। जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन बहुत होता है आस्थमा के केसेस में।
जी।
और आस्थमा स्टार्ट किसी भी एज पे हो सकता है, इवन विद बर्थ पे भी शुरू हो सकता है और 90 इयर्स एज पे भी स्टार्ट हो सकता है।
अच्छा।
बॉडी एलर्जिक होती है, जैसे ही एलर्जन का एक्सपोजर होगा तभी आपको प्रॉब्लम होगी।
हम्म।
अदरवाइज यदि आपको एलर्जन का एक्सपोजर नहीं हो रहा तो आपको आस्थमा का अटैक नहीं आएगा।
हम्म।
और जनरली जो आस्थमा के पेशेंट्स होते हैं उनको या तो वेदर चेंज होता है तब अटैक आता है, या धूल मिट्टी में जाते हैं, या घर में सब्जी बनाते हैं छौंका लगाते हैं तब दिक्कत होती है, या कुछ लोगों को फ्रेगरेंस से जो परफ्यूम वगैरह होती हैं उनसे एलर्जी होती है, कुछ लोगों को ऑयली खाना खाने के बाद भी सांस फूलना शुरू होता है।
जी। हम्म। जी। जी। जी।
तो आस्थमा का मेन जो इलाज है वो है अवॉइड द एलर्जन. जो भी आपका नोन ट्रिगर पॉइंट है आस्थमा का, उसको आपको अवॉइड करना है। और जिनको ज़्यादा है, जिनको सिविरिटी मॉडरेट है, सिवियर है, बार बार अटैक आते हैं, उनको लंग की कैपेसिटी भी वीक हो जाती है।
जी। जी।
और स्टार्टिंग में तो जो आस्थमा का अटैक आता है कुछ महीनों के गैप के बाद आता है, या कुछ साल के अटैक के बाद आता है, या साल में एक बार आता है।
जी।
लेकिन जैसे जैसे यदि प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, प्रॉपर ट्रीटमेंट डॉक्टर एडवाइस करते हैं इनहेलर्स।
हम्म। जी।
इनहेलर्स का यूज एज पर डॉक्टर्स के गाइडेंस से ही होना चाहिए, और जैसा डॉक्टर बताएं उस हिसाब से इनहेलर लेने। कई लोग सोचते हैं कि आस्थमा है, इनहेलर लेंगे तो हमें आदत पड़ जाएगी, तो वो जब भी सांस फूलती है तो टैबलेट्स के फॉर्म में ज़्यादा पसंद करते हैं।
जी।
टैबलेट दी किसी डॉक्टर से जाके, केमिस्ट से जाके, कोई डेरीफाइलिन की टैबलेट खाता है, कोई आस्थलिन की टैबलेट खाता है, उससे उनको आराम मिल जाता है, कोई कफ सिरप पी लेता है।
जी। जी।
लेकिन ये प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है। प्रॉपर ट्रीटमेंट इनहेलर है। इनहेलर से सबसे अच्छा एडवांटेज ये है कि वो हमारे लंग्स में जाता है, ब्लड में नहीं जाता। ब्लड में नहीं जाते तो साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। अदरवाइज जो दवाइयाँ हैं जो बहुत क्रोनिक रेगुलर लेते हैं उनके साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं। और लंग्स के अंदर रिमॉडलिंग नहीं होती, लंग्स के अंदर अदरवाइज परमानेंट चेंजेज हो जाते हैं प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिलने की वजह से, जिसकी वजह से आपको फ्यूचर में इसकी पॉसिबिलिटी रहती है कि बारह महीने सांस फूले और आपको हॉस्पिटलाइजेशन की भी ज़रूरत पड़ जाती है।
जी। अच्छा। जी। बड़ी अहम मालूमात आपने दी दमे के हिसाब हवाले से। अच्छा, ये जो आप ट्रीटमेंट की बात करें, इलाज की बात करें कि वक्ती तौर पर तो ट्रीटमेंट ले लिया आपने पास पाँच दिन, सात दिन या दस दिन, लेकिन क्या इसकी जो दवा है वो पूरी लाइफ आपको खानी पड़ती है, पूरी ज़िंदगी, या फिर जब आपको ज़रूरत महसूस हो तभी आपको उसकी दवा लेनी है?
देखो, आस्थमा के केस में डिपेंड करता है आपकी सिविरिटी क्या है, आपका लेवल ऑफ सिम्टम्स क्या है।
जी। जी।
यदि आपको बहुत माइल्ड सिम्टम्स हैं और साल में आपको एक अटैक आता है तो आपको बारह महीने दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
आपको उसी टाइम जब आपको अटैक आता है पंद्रह दिन से एक महीने करीब मैक्सिमम दवाई लेनी पड़ती है।
जी।
और आपको घर पर भी आप अपना पीक एक्सपिरेटरी फ्लो मीटर आता है, उससे भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका नॉर्मल आप कितना फ्लो आ रहा है।
अच्छा।
और जैसे ही आपका उस मैक्सिमम फ्लो जो होता है, एवरेज फ्लो, उससे ट्वेंटी परसेंट कम आता है फ्लो, आ, किसी भी केमिस्ट शॉप पे P, peak expiratory flow meter बोलते हैं, वो मिल जाता है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता।
जी। जी।
तो जैसे ही आपका ट्वेंटी परसेंट कम आता है फ्लो, तो आप इनहेलर लेना खुद भी शुरू कर सकते हैं।
अच्छा।
और यदि आप इसको डिले करते रहोगे कि आप डॉक्टर पास जब जाओगे जब आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, तो आपका ट्रीटमेंट फिर लंबा चलता है, क्योंकि उसमें ऑलरेडी कुछ और बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, और आपका सांस की दिक्कत ज़्यादा हो जाती है तो फिर आपको हॉस्पिटलाइजेशन की भी ज़रूरत पड़ जाती है।
हम्म।
ऐसे केस में ट्रीटमेंट लंबा चलता है।
जी।
अदरवाइज टाइम पर ही ट्रीटमेंट शुरू कर दें। जब आपको शुरू सिम्टम शुरू हो रहे हैं तो आपको पंद्रह दिन से एक महीने में आपको दवाई बंद कर देते हैं।
हम्म। अच्छा। जी।
जो बहुत ज़्यादा सिवियरली इल होते हैं उनको इनहेलर बारह महीने लेने भी पड़ जाते हैं क्योंकि उनमें परमानेंट चेंजेस हो जाते हैं लंग्स में।
जी।
तो हमें रेगुलर भी इनहेलर एडवाइस करते हैं जिनको बेसिकली बचपन से आस्थमा चला आ रहा है, स्टार्टिंग में प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लिया और उनके फिर बारह महीने जिनको बोलते हैं पेरिनियल आस्थमा, पेरिनियल का मतलब बारह महीने जिनकी सांस फूलती है, तो उन केस में वो जस्ट वो होने को तो आस्थमा होते हैं पर सीओपीडी एक लंग्स की बीमारी होती है, उस टाइप से उसमें लंग्स में चेंजेस हो जाते हैं, उनको बारह महीने दवाई खानी पड़ती है।
हम्म। जी। अच्छा। हम्म। अच्छा, मैं कुछ मतलब ख़ास लोगों को ही बारह महीने दवा लेने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ तो ज़रूरत नहीं है। इस मुतालिक कुछ और बात करेंगे बाद में। अभी फ़िलहाल लाइन पर एक कॉलर है, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो। हेलो।
अस्सलाम वालेकुम भाईजान।
जी वालेकुम अस्सलाम।
हम देहात अलसना तहसील शेगांव जिला बुल्ढाना से बोल रहे हैं आपके भाई अबरार खान।
अच्छा, अबरार खान साहब, जी बताइए कैसे हैं मिजाज?
बस अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं?
जी मैं भी अच्छा हूँ, और आप बताएं क्या जानना चाहते हैं आज इस प्रोग्राम में?
सर एक दोस्त है हमारे करीबी,
जी।
फोर्टी सिक्स या फिफ्टी यानी उम्र आएंगी उनकी, तो वो दोनों वैक्सीन लगा चुके हैं वो।
अच्छा।
और तो लेकिन उनकी खांसी और गले में रात में ठंडा पानी पे तकलीफ होती है सर।
अच्छा, अभी भी मतलब तकलीफ है?
हाँ अभी आगे वो यानी Covid वगैरह चेक कर लिया, ओके हो गया, लेकिन ये प्रॉब्लम समझ में नहीं आ रहा क्या करना है।
अच्छा। अच्छा, गले में तकलीफ है और खांसी है।
हाँ खांसी बैठ नहीं रही उनकी।
अच्छा, जा नहीं रही। चलिए बहुत अच्छी बात है। अभी आपका जो सवाल है वो सुन लिया हमारे एक्सपर्ट ने, और डॉक्टर लोकेश जो है अब जवाब देंगे आपके इस सवाल का।
हाँ हम्म, सब सलाम कहते हैं भैया आपको।
देखो,
जी ज़रूर।
हाँ जी, जैसा आपने बताया आपके जो फ्रेंड हैं 45 टू 50 एज है, उनकी खांसी नहीं जा रही है ना?
जी। हाँ हाँ हाँ। हाँ खांसी और सर गले में रात में ठंडा पानी पीना भी तकलीफ होती है उनको।
हाँ, उनको हो सकता है साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम हो, साइनस की प्रॉब्लम हो, नाक से जो पोस्ट नेसल ड्रिप बोलते हैं हम, साइनस से वो गिरती हो, जिसकी वजह से रात को गले में खराश हो जाती हो और खांसी होती हो।
जी
तो एक बार डॉक्टर को दिखाएं और अपने पैरानेजल साइनस जो होते हैं, साइनस का एक्सरे वगैरह कराकर भी चेक कराएं। आप ईएनटी स्पेशलिस्ट को भी दिखा सकते हैं, चेस्ट फिजिशियन को भी दिखा सकते हैं।
जी जी जी।
और यदि खांसी लंबे टाइम तक रहती है तो हमें टीबी को भी रूल आउट करना पड़ता है।
जी।
हाँ, ट्यूबरकुलोसिस का भी टेस्ट करा सकते हैं यदि खांसी लगातार बनी रहती है और या पेशेंट को साथ में फीवर आता है या वेट लॉस हो रहा है तो हमें टीबी के बारे में सोचना चाहिए।
जी।
अदरवाइज जिस तरह से आप बता रहे हो सिर्फ गले में दिक्कत होती है और खांसी है तो वो साइनस या एलर्जी की प्रॉब्लम हो सकती है।
जी।
Covid से इसका कोई रिलेशन नहीं है।
बड़ी अच्छी मालूमात आपने बताई और गलत फहमी का शिकार नहीं होना चाहिए और अगर कोई भी परेशानी है तो सबसे पहले तो आपको डॉक्टर से रुजू करना चाहिए, राय लेनी चाहिए, सेल्फ मेडिकेशन से बचना चाहिए। जैसे कि डॉक्टर साहब अभी दमे के हवाले से बात कर रहे थे, उसमें भी यही बता रहे थे कि अपने आप जो है दवा नहीं लेनी चाहिए और कोई भी परेशानी है तो उसे जाकर दिखाना चाहिए। और रही बात Covid या कोरोना की, तो उसमें परेशानी वाली बात ये नहीं है कि आप एक बार अगर पॉजिटिव हो गए तो फिर आप वो हमेशा के लिए उसमें पॉजिटिव आपका टेस्ट आएगा और अगर सिम्टम्स नहीं है तो टेस्ट कराने की ज़रूरत कतन नहीं है। और 10 दिन अगर आपने गुजार लिए, 10-12 दिन, तो फिर उसके बाद आप अपने काम पे मामूल के मुताबिक जा सकते हैं। यहाँ बात आपने बताई थी कि ओमिक्रॉन की अगर बात की जाए तो लंग्स में या फेफड़ों में उतना इन्फेक्शन उसकी वजह से नहीं हो रहा जितना गले पे उसका ज़्यादा असर है। तो ये जो निमोनिया के हवाले से हम बात करना चाह रहे हैं, तो पहले तो आप ये बताएं कि निमोनिया जो है ये आम आदमी कैसे समझ सकता है कि उसे निमोनिया है और ये कित, कितनी तरह का होता है?
देखो, जो निमोनिया होता है आम भाषा में बोलते हैं कि लंग इन्फेक्शन।
जी।
लंग इन्फेक्शन बेसिकली जब भी जो हमारे लंग्स के पार्ट्स होते हैं, एल्वोलाई जो हम बोलते हैं, एल्वोलाई के अंदर नॉर्मल एयर रहती है।
जी।
एयर के अलावा उसमें कुछ भी चला जाए, चाहे उसमें वाटर चले जाए, चाहे उसमें फ्लूइड चला जाए, चाहे उसमें इन्फेक्शन सिक्रेशंस बन जाए या बलगम बन जाए या ब्लड इकट्ठा हो जाए, उसको हमारी भाषा में निमोनिया बोलते हैं।
जी। अच्छा।
और निमोनिया होने पर पेशेंट को चेस्ट पेन होता है, सांस फूलती है, बलगम बहुत ज़्यादा आता है, बलगम निकालने में दिक्कत होती है और पेशेंट को फीवर आता है।
जी। जी। अच्छा।
और बलगम का कलर डिपेंड करता है कि कौन सा बैक्टीरिया है, कौन सा इन्फेक्शन है, उसके येलो हो सकता है, ग्रीनिश हो सकता है और रेडिश हो सकता है, डिपेंड्स करता है कौन सा निमोनिया है।
अच्छा। तो रेडिश अगर होगा तो इसका मतलब कि ब्लड भी उसमें आ रहा है?
हाँ, रेडिश है तो ब्लड हो सकता है। कई बार न्यूमोकोकल बैक्टीरिया उसमें भी रेडिश आता है, कई बार टीबी में भी ब्लड मिक्स आता है तो रेडिश हो सकता है।
जी। रेडिश हो सकता है, अच्छा। जी जी। तो ये निमोनिया के हवाले से आपने बात बताई कि जो दोनों में फ़र्क वाली बात अगर है सांस की बीमारी में और इसमें दोनों में फ़र्क भी है थोड़ा सिम्टम्स की अगर बात की जाए तो।
निमोनिया में मेनली फीवर और कफ और साथ में स्पुटम प्रोडक्शन, ये मेनली रहता है।
जी। हम्म। जी।
और साथ में जिस तरफ निमोनिया होगा उस तरफ चेस्ट पेन होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, चेस्ट में पेन होता है।
दर्द होगा, सीने में दर्द होगा। जी जी। अच्छा, ये अभी आप बता रहे थे कि पानी भी इकट्ठा हो जाता है लंग्स में, अगर पानी इकट्ठा हो जाए तो क्या वो भी निमोनिया की वजह से ही है या कोई और वजह उसकी होती है?
जो हम जनरली आम पब्लिक बोलते हैं फेफड़े में पानी भर गया, वो एक अलग बीमारी है, वो प्लूरल इफ्यूजन बोलते हैं।
जी। हम्म। जी।
वो लंग के बाहर होता है। लंग के बाहर एक लेयर होती है जिसको हम प्लूरा बोलते हैं।
हम्म। प्लूरा कहते हैं। जी।
तो प्लूरा की भी दो लेयर होती है। उन दो लेयर्स के बीच में यदि फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है, जनरली पानी प्लूरल इफ्यूजन बोलते हैं, और इंडियन में मोस्टली वो ट्यूबरक्लोसिस की वजह से होता है।
हम्म। तो प्लूरा इफ्यूजन। जी। ज़्यादातर केसेस में।
और कुछ में पैरानिमोनिक एफ्यूजन बोलते हैं हम, पेशेंट को निमोनिया है तो उसकी वजह से भी हो सकता है बैक्टीरियल निमोनिया के साथ साथ, और कुछ कैंसर के केसेस में भी प्लूरल एफ्यूजन हो जाता है।
जी। अच्छा। जी। और अब बात वैक्सीनेशन की की जाए, क्योंकि बड़ा अहम ये मौजू है वैक्सीनेशन की जहाँ तक बात है, तो पंद्रह साल से ऊपर के बच्चों को भी वैक्सीन जो है अब आ गया लग रहा है और काफ़ी बच्चों को जो है वैक्सीन लग चुका है। तो छोटी उम्र के बच्चों के मुतालिक बताएं कि किस उम्र से कब तक चांसेस हैं कि उनको भी वैक्सीनेशन शुरू किया जाए।
गवर्नमेंट ने वैक्सीनेशन जैसे स्टार्ट किया लास्ट ईयर, सब स्टेप बाय स्टेप पहले हेल्थ केयर वर्कर्स को लगाया, फिर फ्रंट लाइन वर्कर्स को लगाया, फिर सिक्सटी इयर्स प्लस और फोर्टी फाइव विद कोमोर्बिडिटी जो हाईली रिस्क वाले ग्रुप है उनको लगाया।
जी। जी।
फिर अब गवर्नमेंट ने फिफ्टीन प्लस जो बच्चे जो बाहर जाते हैं मेनली, क्योंकि अभी तो ऑनलाइन क्लासेज ही चल रही थी, लेकिन नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के जो बच्चे बाहर जाते हैं तो फिफ्टीन प्लस हो गए, वो पंद्रह से अठारह उनको वैक्सीनेशन लगा लिया है।
हम्म। हम्म। पंद्रह से अट्ठारह जी। जी।
लेकिन अप्रूवल जो गवर्नमेंट को मिल चुका है वो ट्वेल्थ प्लस का मिल चुका है कोवैक्सीन वैक्सीन के लिए।
हम्म।
तो अभी अगले फेज में होपफुली नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से ट्वेल्थ प्लस बच्चों को भी, ट्वेल्व ईयर्स ट्वेल्व टू फिफ्टीन के जो बच्चे हैं उनको वैक्सीनेशन स्टार्ट हो जाएगा।
हम्म। अच्छा, जैसे ये टाइम टू टाइम वेरिएशन जो है वो तब्दील हो रहा है वैक, वैक्सीन के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो क्या सभी में ये कारगर है? चूँकि पहले जैसे डेल्टा की बात की जाए, उसके बाद आ, और भी वेरिएंट्स आए।
देखो, वैक्सीन्स जो है कितनी कारगर है ये तो अभी रिसर्च होनी है, लेकिन ये अब तक पाया गया है कि वैक्सीन्स जिनको लगी हुई है वो भी कंप्लीट डोज लगी हुई है और टाइमली लगी हुई है, उनमें सिविरिटी कम होती है, ये जनरली पाया गया है।
हम्म। जी। अगर वो इन्फेक्टेड होते हैं तब भी।
इन्फेक्टेड होते हैं तो उनको सिविरिटी कम होगी, लेकिन इसका प्रोटेक्शन हंड्रेड परसेंट कभी भी नहीं है, ये मान के चलें।
जी। हम्म।
प्रोटेक्शन जो seventy to ninety percent protection होता है, और जो कुछ जो thirty to thirty percent public रह जाती है जिनमें इफेक्टिव नहीं है वैक्सीन, इफेक्टिव नहीं यानी कि उनके अंदर एंटीबॉडी नहीं बन रही वैक्सीन लगने के बावजूद भी।
हम्म। जी जी। हम्म। उसका कोई भी वजह हो सकती है उसकी।
हाँ, उसकी बहुत सारी वजह होती है, उनकी इम्यून रिएक्शन पुअर हो सकती है, तो वो अभी भी सेंसिटिव हैं, उनको Covid होगा तो उनको उतनी सिविरिटी से होगा।
जी। हम्म।
तो इसलिए जो सावधानी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है, आईसीएमआर कहता है कि हमें हैंड को बार बार धोते रहना चाहिए, हैंड सैनिटाइजेशन करना चाहिए, मास्क लगानी चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग है, है ना, तो ये और वैक्सीनेशन टाइम पर लगाएं एज पर शेड्यूल तो ज़रूरी है।
अच्छा। जी। जी। यानी कि सैनिटाइजेशन, मास्क और सम सोशल डिस्टेंसिंग।
समाजी दूरी जो है ये बहुत ज़रूरी है और इसका ख़्याल तो अब हमें रखना होगा क्योंकि क्योंकि ज़िंदगी का एक हिस्सा बन गया एक तरह से।
ये ना केवल Covid से बचाती है, बहुत सारे इन्फेक्शन हैं जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, इवन ट्यूबरक्लोसिस को ले लो या बहुत सारे, इवन जैसे एन नाइन्टी फाइव मास्क लगा के कोई जाता है तो वो जो आस्थमा वाले पेशेंट्स हैं, है ना, उसको भी प्रोटेक्शन होता है।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म। जी।
एलर्जन एक्सपोजर नहीं होंगे तो वो उनको आस्थमा का अटैक नहीं आता।
हम्म।
हमने पिछले दो साल में देखा कि आस्थमा के पेशेंट्स हमारी ओपीडी में काफ़ी कम हो गए हैं।
जी।
उसका रीज़न है कि पेशेंट अब मास्क लगाता है और निमोनिया के पेशेंट भी कम हो गए हैं क्योंकि पेशेंट बार बार हैंड सैनिटाइज कर रहा है तो इन्फेक्शन नहीं जा रहा।
मास्क का इस्तेमाल किया। जी। जी। तो मास्क की अगर बात की जाए और सैनिटाइजेशन की तो बहुत सारी बीमारियों से बचाता है, ना सिर्फ कोरोना या Covid से। और ये एहतियात बहुत ज़रूरी है क्योंकि पर्सनल हाइजीन की अगर बात की जाए तो ये तो बहुत ज़रूरी है हमारी सेहत के लिए। और अगर हम सफाई का ख्याल रखेंगे तो जाहिर सी बात है अपनी सेहत को बचा सकते हैं और हमेशा इस बात का ख्याल रखना चाहिए। और वैक्सीनेशन की जहाँ तक बात है, डॉक्टर साहब ने जैसा बताया कि वैक्सीनेशन से आपके अंदर अगर इन्फेक्शन हो भी जाता है कोरोना का तो उसकी जो अलामत हैं वो तो उतनी ज़्यादा सीवियर नहीं होंगी, उसका इन्फेक्शन उतना सीवियर नहीं होगा जितना ही कि उस शख्स को जिसने वैक्सीनेशन नहीं लिया हुआ है। तो लिहाजा वैक्सीनेशन कराइए, बहुत ज़रूरी है। और जगह जगह सेंटर्स बने हुए हैं हुकूमत की जानिब से, बड़ी आसानियाँ हैं। आप ऑन the spot जाके भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, वैक्सीनेशन करा सकते हैं। और ऑनलाइन अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होता है तो ऑन the spot आप जाइए और वहाँ जाके फ़ौरन आपको आधार कार्ड दिखाकर जो है आपका वैक्सीनेशन हो जाता है। तो वैक्सीनेशन बहुत ज़रूरी है। और अब तो चूँकि बच्चों में भी और ये वैक्सीनेशन शुरू हो गया है, जैसा कि डॉक्टर साहब ने अभी बताया था। और दूसरी बात यह कि अब स्कूल जो है दोबारा खुलने जा रहे हैं, तो इसमें बहुत ज़रूरी है कि बच्चे जो पंद्रह साल से बड़े हैं वो इम्यून हो जाएं तो अच्छी बात रहेगी और इन्फेक्शन कम से कम जो है वो स्प्रेड होगा। बड़ी अहम बात आपने बताई इस हवाले से। और मेरा ख्याल ये है कि प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले एक नगमा आप सबकी नज़र कर देते हैं, उसके बाद ये बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। लेकिन जाने नगमा सुनवाने से पहले आपको फ़ोन नंबर बता देते हैं, इस हवाले से आप मालूमात हासिल कर सकते हैं। आज का मौजू है बदलती सांस से मुतालिक बीमारियाँ और Covid वबा। हमारे एक्सपर्ट हैं डॉक्टर लोकेश गर्ग, आप सीनियर पल्मोनोलॉजिस्ट हैं, चेस्ट और टीबी स्पेशलिस्ट भी हैं आप। और हमारा फ़ोन नंबर है 01123421260।
जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है।
तू धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ, तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ। आँखों में समुंदर है, आशाओं का पानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है, एक प्यार का नगमा है। जो दिल को तसल्ली दे वो साज उठा लाओ, दम घुटने से पहले ही आवाज उठा लाओ, खुशियों का तरन्नुम है, अश्कों की ज़बानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है।
जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। तेरी मेरी कहानी है, एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है।
ज़िंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है।
सेहत और ज़िंदगी सिलसिले के तहत hello doctor live phone in program जारी है और आज का मौजू है बढ़ती सांस से मुतालिक बीमारियाँ और कोरोना वबा। इस हवाले से बातचीत करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट Dr Lokaish kumar Garg और आप सीनियर पल्मोनोलॉजिस्ट, चेस्ट स्पेशलिस्ट और टीबी स्पेशलिस्ट भी हैं। टीबी कर बात की जाए डॉक्टर साहब, एक ज़माना था कि टीबी का इलाज जो है वो लाइलाज बीमारी जो थी लाइलाज समझी जाती थी, लेकिन अब चूँकि इलाज मुमकिन है और हुकूमत की जानिब से भी जगह जगह जो है सेंटर्स बने हुए हैं और डॉट्स के नाम से जो मशहूर हैं वहाँ दवा भी फ्री मिलती है, जांच भी होती है और सब कुछ आपको वहीं मुहैया करा दिया जाता है और ज़्यादा दूर आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जो घर के पास आपके सेंटर है वहाँ मुमकिन है। तो ये जानना चाहते थे कि किसी शख्स को टीबी है वो किस तरह से जान सकता है, एक आम आदमी जो है अगर वो किस तरह की अलामात होती हैं, सिम्टम्स होते हैं या साइन होते हैं?
जैसा ट्यूबरकुलोसिस है, पहले माना जाता था लाइलाज बीमारी है, पर आज की डेट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इतने इनिशिएटिव चलाया है कि टीबी पूरा मतलब हंड्रेड परसेंट क्योरेबल बीमारी है।
जी। जी।
और टीबी के बारे में कब हमें सोचना चाहिए? लोगों के एक मिथ है कि टीबी में खांसी होता है, बलगम होता है, लेकिन टीबी के बारे में आपको बता दूं कि टीबी बॉडी का हर पार्ट को इन्वॉल्व कर सकती है।
हम्म।
ब्रेन की भी टीबी हो सकती है, ब्रेन रीढ़ की हड्डी की भी टीबी हो सकती है।
जी।
बहुत लोगों का फ्रैक्चर हो जाता है रीढ़ की हड्डी का, या उसमें पेन रहता है, बैक पेन रहता है, उनको टीबी डायग्नोस होती है, जिसको पॉट स्पाइन कहते हैं।
हम्म। बोन टीबी। जी जी।
और कईयों को गर्दन में गांठ बन जाती है, जिसमें के कई बार पेशेंट को फीवर आता है और गांठ में जब जांच कराते हैं उसमें पस बनता है, जिसको हम कोल्ड एब्सेस बोलते हैं, उसकी भी टीबी हो सकती है।
हम्म। जी। अच्छा।
लिम्फ नोड वाली टीबी हो सकती है, चेस्ट जगह जगह गांठ बन जाती हैं, लिम्फ नोड्स बढ़ जाते हैं तो उसको लिम्फ नोड की टीबी बोलते हैं।
ले जी। अच्छा।
लंग्स की टीबी तो सबको पता है। लंग्स की टीबी हमें कब सोचना चाहिए?
हम्म।
जब पेशेंट को फीवर आ रहा है, दस पंद्रह दिन हो चुके हैं फीवर नहीं जा रहा, और साथ में पेशेंट को खांसी है और कई बार खांसी के साथ ब्लड आता है, और तब हमें सोचना चाहिए।
जी।
और पेशेंट को वेट लॉस हो रहा है, इसमें जो फीवर आता है जनरली कोई ज़रूरी नहीं कि हाई ग्रेड फीवर आए, लो ग्रेड फीवर आ सकता है।
हम्म। लो ग्रेड।
शाम के टाइम दोपहर के बाद बढ़ना शुरू होता है, जिसको हम बोलते हैं इवनिंग राइज ऑफ टेम्परेचर।
जी।
शाम तक फीवर आकर के नाइन्टी नाइन हंड्रेड ऐसे फीवर रहता है।
हम्म।
और स्वेट भी होते हैं रात को ना, स्वेटिंग भी होती है, नाइट स्वेट्स बोलते हैं।
पसीना आता है। जी।
वेट लॉस मोस्टली केस में टीबी जो लंग्स की टीबी होती है उसमें वेट लॉस होता है, आठ से दस किलो वेट कम हो जाती है। बच्चों को हम देखते हैं कि कई बार पेट में दर्द रहता है, बार बार पेट में गांठें बन जाती हैं, पेशेंट बच्चे का लूज मोशन या कभी कॉन्स्टिपेशन इस तरह से रहता है, और बच्चों का वेट नहीं बढ़ रहा, कई बच्चों का बच्चों का वेट नहीं बढ़ रहा या वेट कम हो जाता है, आंतों की टीबी हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
तो टीबी किसी भी पार्ट्स की टीबी हो सकती है। लिवर में भी कई बार पस पड़ जाती है तो लिवर एब्सेस बोलते हैं, उसमें भी टीबी कई बार निकलती है।
जी।
और इस तरह से टीबी पूरी बॉडी को किसी भी पार्ट को इन्वॉल्व कर सकती है, बोन्स को इन्वॉल्व कर सकती है, ऑस्टियोमाइलाइटिस कर देता है, तो बोन्स में वुंड हो जाता है, साइनस बन जाते हैं, तो पेन रहता है, जॉइंट्स में स्वेलिंग आ जाती है।
हम्म।
तो टीबी सिर्फ, और एक टीबी होती है लंग्स के बाहर, जैसे मैंने अभी बताया आपको कि पानी भर जाता है, प्लूरल इफ्यूजन बोलते हैं।
जी।
पानी के साथ साथ कई बार उसमें पस पड़ जाता है, जैसे हम एम्पाइमा बोलते हैं, तो वो भी एक टीबी की वजह से होता है।
जी।
और Covid के बाद भी हमने देखा कि कई पेशेंट जैसे सेकेंड वेव में ज़्यादा सीरियस थे और ज़्यादा दिन हॉस्पिटलाइज रहे, आईसीयू में रहे, स्टेरॉइड्स पर रहे, उनको Covid से रिकवर होने के बाद टीबी हो गया।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
हाँ, टीबी की वजह से उनको फेफड़ों में पानी भर गया या निमोनिया हो गया या कई बार रप्चर हो जाती है एल्वियोलाई, जिसकी वजह से हम बोलते हैं हवा भर जाना, न्यूमोथोरेक्स।
हम्म।
इस तरीके से भी केसेस हमने देखे हैं टीबी के।
जी।
और टीबी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि टाइमली डायग्नोसिस। टाइम पर जब डायग्नोसिस हो जाता है, हम एक्सरे कराते हैं, बलगम की जांच कराते हैं, मॉन्टॉक्स टेस्ट होता है जो चमड़ी में इंजेक्शन लगा के करते हैं, या ब्लड टेस्ट ईएसआर को हम देखते हैं, ईएसआर बढ़ा हुआ आता है।
जी। जी। हम्म।
और पेशेंट की हिस्ट्री, चाहे फीवर हो, वेट लॉस हो, कफ हो, स्पुटम हो, ब्लड आ रहा हो खांसी के साथ, तो ऐसे केस में जब टीबी डायग्नोस हो जाता है तो डॉक्टर ट्रीटमेंट शुरू करता है।
जी।
इसके दो कोर्स होते हैं, इंटेंसिव फेज और कंटिन्यूएशन फेज।
जी।
जो सिक्स मंथ्स का कोर्स होता है आज की डेट में, सिक्स मंथ्स का कोर्स पूरा करना पड़ता है।
हम्म।
कई लोग क्या करते हैं कि पंद्रह दिन दवाई खाई, आराम आ गया और उनको लगता है मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, मेरा फीवर भी चला गया, खांसी भी नहीं है, और छोड़ देता है।
छोड़ दी। जी।
फिर उसको बाद में क्या होता है कि कुछ महीने बाद या कुछ साल के बाद कि टीबी का बैक्टीरिया पूरी तरह मरा नहीं होता, ये स्लो ग्रोइंग बैक्टीरिया है, तो इसको दवाई भी इसलिए सबसे लंबा ट्रीटमेंट, कोई भी इन्फेक्शन जो बोलते हैं ना कि नॉर्मल हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन एक महीने एंटीबायोटिक चलती हैं, इसमें छः महीने कम से कम एंटीबायोटिक चलते हैं।
जी। हम्म। जी।
कई बार तो नाइन मंथ या वन ईयर भी हमें कंटिन्यू करनी पड़ती है।
जी। पहले जैसे नौ महीने कोर्स रहा करता था, अब छः महीने में ही काम।
छः महीने का है और आने वाले टाइम में और भी शॉर्ट कोर्स आने वाला है, हो सकता है दो से चार महीने का ही कोर्स आए।
जी। जी।
जो लोग छोड़ देते हैं टीबी का ट्रीटमेंट, उनको बाद में दिक्कत होती है, लंग्स में डैमेज लगातार रहता है और लगातार होने की वजह से उसमें फाइब्रोसिस हो जाती है, कैविटी बन जाती है, जिससे फ्यूचर में भी उस कैविटी के अंदर फंगल इन्फेक्शन भी हो जाता है, एस्परजिलस का एस्परजिलोमा हम बोलते हैं।
हम्म। जी। जी। हम्म। अच्छा। जी जी।
तो इस तरीके से बहुत टीबी का ट्रीटमेंट मैं तो ये बोलूँगा कि पूरा बोलें, पूरा ख़त्म करें सिक्स मंथ्स का, जरूरत कंप्लीट कोर्स करें।
हम्म। जी, कंप्लीट कोर्स करना चाहिए।
कंप्लीट कोर्स करने से फ़ायदा यह है कि दोबारा होने के चांस बहुत कम होते हैं, री इन्फेक्शन के चांस बहुत कम होते हैं और लंग्स की कैपेसिटी भी बिल्डअप बनी रहती है।
जी। जी।
अदरवाइज़ लोगों को, जिनको हम देखते हैं कि पास्ट में टीबी हुआ, सांस की दिक्कत होती है, बन जाती है उनको, फिर आगे ज़िंदगी भर इनहेलर लेने पड़ते हैं या हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
वो नौबत नहीं आए, उससे सबसे बेस्ट है ट्रीटमेंट पूरा करें और जब डॉक्टर बोले अब आपका ट्रीटमेंट पूरा हो गया है तभी अपने आप को टीबी फ्री माने।
जी। अच्छा अच्छा, एक बात और जानना चाहते थे, आ, लेकिन वो बात हम बाद में जानेंगे टीबी के हवाले से, क्योंकि लाइन पर एक कॉलर है, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हाँ जी।
जी, कौन साहब बात कर रहे हैं?
हाँ हाँ नमस्कार नईम भाई, मैं देवास से राजीव अग्रवाल।
नमस्कार। जी राजीव अग्रवाल साहब, आदाब, कैसे हैं?
हाँ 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 आदाब।
क्या जानना चाहते हैं?
ये हाँ साहब, मेरा ये सवाल था कि इसके लिए दिनचर्या कैसी हो कि जिससे सांस की तकलीफ ना बढ़े, अपने को खान पान कैसा रखे।
अच्छा।
जैसे मुझे बारिश में तकलीफ रहती है ये।
अच्छा।
अभी तो नहीं रहती है, बारिश में कभी कभार उठ जाता है मुझे सांस।
हम्म। अच्छा।
तिरपन साल उम्र है मेरी।
जी।
हाँ जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया ये सवाल करने के लिए। और ये जानना चाहते हैं कि सांस की जो तकलीफ़ है वो इनको बढ़ जाती है जब मौसम या तब्दील होता है, और क्या एहतियात रखनी चाहिए?
देखो, जैसे ये बता रहे हैं कि इनको बारिश के मौसम में सांस की तकलीफ बढ़ती है तो मोस्टली इनको आस्थमा हो सकता है।
जी। हम्म।
जो वेदर चेंज होता है, है ना, ज़रूरी नहीं कि विंटर्स में ही हो, रेनी सीजन में भी जैसे वेदर चेंज होता है तब भी इनको आस्थमा का अटैक आ सकता है।
जी।
दिनचर्या के लिए नॉर्मल सुबह उठ के मॉर्निंग वॉक कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं और खान पीन में यह ज़्यादा ऑयली फूड ना खाएं और इस पैसिव स्मोकिंग से बचें।
हम्म।
जो भी घर में कोई यदि स्मोकिंग भी करता है उस कमरे में ना रहें, या घर में कई अभी हालांकि चूल्हा वगैरह का यूज़ तो कम हो गया है, धुएं धपाड़े से बचें।
हम्म। जी। हम्म।
आ, तो बस, और डॉक्टर से अपना एक पीएफटी टेस्ट करा लें राजीव जी।
हम्म।
पीएफटी टेस्ट से पता लग जाएगा आपको आस्थमा है कि नहीं।
हम्म, पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट की बात डॉक्टर साहब कर रहे हैं कि ये टेस्ट आप करा सकते हैं, उससे आपके लंग्स की क्या कंडीशन है, वो कितने मजबूत हैं, उसमें कितनी परेशानी है।
आस्थमा भी डायग्नोस हो जाएगा विद रिवर्सिबिलिटी वाला।
जी बिल्कुल।
यदि हम पीएफटी टेस्ट कराते हैं तो उसका आस्थमा भी डायग्नोस हो जाएगा।
हम्म। जी। जी, चूँकि इन्होंने खाने पीने की बात की थी, इस तरह के मरीज़ों को जो सांस लेने में जिनको तकलीफ़ होती है तो उनको क्या ठंडी खट्टी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए, ऐसा जैसे कहा जाता है आमतौर पे?
जनरली ठंडी खट्टी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए क्योंकि इससे खांसी बढ़ जाती है।
जी।
जनरली देखा गया खांसी बढ़ जाती है, खांसी बढ़ जाती है तो आदमी कोई कुछ सोचता है, कोई सोचता है मुझे इन्फेक्शन हो गया, कोई आ, इसलिए उसकी जो लाइफ स्टाइल है काफ़ी चेंज हो जाती है क्योंकि पब्लिक मीटिंग में जाता है, खांसता रहता है तो उसे अच्छा नहीं लगता, तो बेटर है अवॉइड करें।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
जिनको यदि सेंसिटिव है बॉडी कि खट्टी चीज़ खाने से, ठंडी चीज़ खाने से सांस की दिक्कत बढ़ रही है या खांसी बढ़ रही है, तली हुई चीज़ खाने से बढ़ रही है, उनको अवॉइड करें।
हम्म। जी जी। हम्म, तली हुई चीज़ें खाने से जी। तो ऐसी चीज़ें ना खाएं जिनसे आपको दुश्वारी या परेशानी होती है और सांस में दिक्कत आती है। और अभी कुछ देर पहले हम टीबी के हवाले से बात कर रहे थे, तो एक बात हम और ये जानना चाहते थे अपने सामीन की जानिब से, टीबी आपने बताया कि लंग्स के अलावा यानी फेफड़ों के अलावा किसी भी ऑर्गन में हो सकती है, किसी भी उज़्व में हो सकती है। वो दिमाग में भी हो सकती है, गांठों की टीबी भी हो सकती है और किडनी में हो सकती है, इंटेस्टाइन यानी आंतों में भी हो सकती है। तो क्या इन सब की जो अलामात हैं, जो सिम्टम्स हैं, एक ही होते हैं या कुछ अलग होते हैं?
देखो, जो सिम्टम्स हैं जिस पार्ट्स को इन्वॉल्व करेगा, मान लो ब्रेन को इन्वॉल्व करता है तो कई लोगों को चक्कर आते हैं, हेडेक रहता है, इस तरह से कईयों के आंखों में दिक्कत होती है तो दिखाई देने में दिक्कत होती है, ब्लरिंग होता है विजन में, और कईयों को थोड़ा सा अलग अलग तरह के थॉट आते हैं।
जी। हम्म। अच्छा। जी जी।
ब्रेन में किस पार्ट्स में इन्वॉल्वमेंट, मान लो अलग अलग लोब के अलग अलग सिम्टम्स होते हैं।
अच्छा, इस पे डिपेंड करता है। जी।
कईयों में मेमोरी लॉस भी हो सकता है, कईयों को, कई बार मेरे पास पेशेंट आए कि जिनको लगता है कि मेरे साथ कुछ हो रहा है, इस तरह के परसेप्शन होते हैं, अलग इस तरह के थॉट आते हैं कि मैं गिर जाऊंगा, मुझे चक्कर आ रहे हैं, हाँ, इस तरह के भी आते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। तो नेगेटिव थॉट्स
डिपेंड करता है ब्रेन के किस लोब में ट्यूबरकुलोमा है, और जैसे बोन की टीबी है तो बोन से रिलेटेड ही सिम्टम्स होंगे।
किस लोब में? जी। हम्म। जी।
फीवर जनरली आता है।
अच्छा, जो कॉमन सिम्टम्स है वो क्या रहते हैं सभी में?
कॉमन सिम्टम्स फीवर, फीवर और वेट लॉस जनरली रहता है।
जैसे आपने कहा था वेट वेट लॉस होता है। जी।
वेट लॉस और फीवर दो चीज़ जनरली रहते हैं, मोस्टली रहते हैं।
अच्छा। ये सभी में तकरीबन मिलेंगे आपको। जी।
और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, कई जैसे टीबी इंडिया में एंडेमिक डिजीज़ है, टीबी का बैक्टीरिया हमारे इंडियन पॉपुलेशन में वन थर्ड पॉपुलेशन के अंदर है, लेकिन वो लेटेंट स्टेज में है, जिसको हम लेटेंट टीबी बोलते हैं।
जी। हम्म। अच्छा। अच्छा।
यदि हम मॉन्टॉक्स टेस्ट कराएंगे, जो चमड़ी में इंजेक्शन लगा के करते हैं, उसके 48 आवर्स के बाद रीडिंग करते हैं, देखते हैं कि वन थर्ड लोगों को टेस्ट पॉजिटिव आता है।
हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म।
लोग घबरा जाते हैं कि मेरा टेस्ट पॉजिटिव आ गया तो मुझे टीबी हो गया।
जी।
वो टीबी नहीं है, वो एक बताता है कि आपके अंदर टीबी का बैक्टीरिया है।
जी। अच्छा, कई बार ये कहा जाता है, क्योंकि मैं इसी सिलसिले में बात आपसे करना, बात से बात निकली है, आपने कहा मॉन्टो टेस्ट की बात की, कई बार वो पॉजिटिव आता है, तो क्या अगर आपका इम्यूनिटी लेवल कम है, बीमारी से लड़ने की जो कुव्वत है वो कम आपकी हो जाती है, तो उसमें भी पॉजिटिव आ सकता है?
तो यदि इम्यूनिटी लेवल कम है तो ये फॉल्स नेगेटिव आने के चांस ज़्यादा हैं।
जी।
जैसे एचआईवी के भी पेशेंट्स होते हैं, क्योंकि एचआईवी के पेशेंट्स में और टीबी बहुत कॉमन होता है, दोनों को इन्फेक्शन के रूप में रहते हैं, तो उसमें जनरली नेगेटिव आता है।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
एक लंग्स की बीमारी होती है सार्कोइडोसिस, जिसमें एक इंटरस्टिशियल लंग डिजीज है, फेफड़ा सिकुड़ने वाली बीमारी है, तो उसमें भी फॉल्स नेगेटिव आता है।
जी। हम्म। जी। लंग्स जो श्रिंक हो जाते हैं।
हाँ, तो इस तरह से बहुत सारे हैं जिसमें फॉल्स नेगेटिव आता है।
अच्छा। हम्म। जी।
और टेक्निकल एरर है, कई तरह से प्रॉपर टेक्नीशियन ने प्रॉपर तरीके से नहीं लगाया तो भी ये फॉल्स नेगेटिव आ सकता है।
हम्म। जी।
इस तो इस केस के लिए ना अब ब्लड के टेस्ट आ गए हैं, टीबी क्वांटिफेरन गोल्ड बोलते हैं, वो ब्लड से सेम चीज़ को बताता है कि आपके बॉडी के अंदर टीबी का बैक्टीरिया है कि नहीं।
तब भी नहीं। अच्छा। हम्म। जी। हम्म।
यदि है आपको क्लिनिकली कोरिलेट करना पड़ता है, आपको देखना पड़ता है आपको टीबी के सिम्टम्स हैं कि नहीं, साथ में अदर पैरामीटर्स भी होते हैं, तभी हम टीबी, हाँ तभी हम मानेंगे कि टीबी है।
अच्छा। उनको भी देखना पड़ता है। हम्म।
कई बार क्या होता है कि आपके अंदर टीबी के सारे सिम्टम्स होते हैं, सारे सिम्टम्स होते हैं, एक्सरे में भी निमोनिया आ रहा है, आपने नॉर्मल एंटीबायोटिक भी खा ली पर ठीक नहीं हो रहा, और बलगम की जांच करें, बलगम की जांच भी नेगेटिव आ रहे हैं, तो ऐसे केस में हम उसको क्लिनिकल टीबी मान के चलते हैं।
जी। हम्म। जी। हम्म। अच्छा। जी।
हम पेशेंट को एम्पिरिकली टीबी की दवाई देते हैं और पेशेंट का वेट गेन भी होना शुरू हो जाता है और पेशेंट को सिम्टम्स भी सबसाइड हो जाते हैं।
जी।
तो उस केस में भी हम पूरा टीबी का कोर्स करते हैं, इवन दो बलगम में टीबी नहीं है।
अच्छा। हम्म।
कई बार क्या होता है कि सैंपल एरर होती है, सैंपल प्रॉपर नहीं होता बलगम का सैंपल, इसलिए हम अर्ली मॉर्निंग सैंपल का बोलते हैं जिसमें गाढ़ा बलगम हो, होना चाहिए, ना कि सलाइवा हो।
हम्म। जी। अच्छा, तो तीन दिन लगातार इसको टेस्ट कराते हैं या एक ही दिन से काम चल जाता है?
यदि फर्स्ट सैंपल में पॉजिटिव आ जाता तो सेकंड और थर्ड सैंपल की ज़रूरत नहीं होती, तो जनरली तीन सैंपल या दो सैंपल तो रिक्वायर्ड होते ही हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
कई बार ऐसा भी होता है कि हमें सीटी स्कैन कराया उसमें टीबी के फेवर में आ रहा है, लेकिन बलगम में नेगेटिव आ रहा है, तो आजकल एक और जांच होती है ब्रोंकोस्कोपी।
जी। हम्म। जी।
ब्रोंकोस्कोपी करके वो दूरबीन द्वारा लंग्स की जांच होती है, हम वहाँ से भी सैंपल ले सकते हैं, जिसको हम बाल बोलते हैं, लवाज बोलते हैं, ब्रोंको एल्वियोलर लवाज, तो उसमें भी पॉजिटिव आने के चांस ज़्यादा रहते
हम्म। अच्छा। जी। अच्छा। चलिए, बड़ी अच्छी मालूमात आपने इस हवाले से दी। और इस बीच में एक कॉलर है लाइन पर, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
नहीं भाई साहब,
जी, कौन साहब बात कर रहे हैं?
मैं खुदा बख्श खलीफा बोल रहा हूँ, गाँव खलीफा की बावड़ी से।
जी जी, आदाब अर्ज़, आदाब अर्ज़, खुदा बख्श खलीफा साहब, क्या जानना चाहते हैं?
हाँ सर, ऐसा है कि मेरी उम्र है साठ साल से कम है, तो मेरे को तीसरा टीका लगा नहीं रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
कई कईयों को लग रहे हैं, कईयों को नहीं लग रहे हैं, ऐसे है।
अच्छा, तो क्या जानना चाहते हैं इस हवाले से?
और दूसरी बात क्या जी,
इस हवाले से आप क्या जानना चाहते हैं?
मैं ये जानना चाहता हूँ कि साठ साल से कम वालों को तीसरा टीका लगाया जाए या नहीं लगाया जाए?
अच्छा, बड़ा अच्छा सवाल है आपका और बहुत मालूमाती सवाल भी है। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए।
हैं।
जानते हैं अपने एक्सपर्ट से क्या कहना चाहते हैं वो?
ऐसा है, अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है कि अभी हम 60 प्लस वालों को ही बूस्टर डोज देंगे। जैसे 60 प्लस वालों को बूस्टर डोज कंप्लीट हो जाएगी, फिर अगले फेज में 60 से बिलो वालों को बूस्टर डोज देना शुरू करेंगे।
हम्म। जी।
तो आप घबराइए मत, कुछ दिनों बाद आपका भी नंबर आएगा बूस्टर डोज का, जल्दबाजी ना कीजिए।
जी।
कुछ लोग इंडिया में ऐसा भी है कि 60 से बिलो हैं, जुगाड़ करके सेटिंग करके कैसे भी कहीं थर्ड बूस्टर डोज लगवा रहे हैं, लेकिन ऑफिशियली अभी बूस्टर डोज 60 प्लस वालों को ही लग रही है, या हेल्थ केयर
हम्म। अच्छा। हम्म।
हाँ सर, हाँ सर, हेलो
वर्कर या फ्रंटलाइन वर्कर उनको लग रही है।
जी।
सर, मेरे को तीन चार दिन से कफ हो रहा है, क्या करूं?
अभी आपको कफ हो रहा है तो वैक्सीन तो वैसे भी नहीं लगवानी है आपको बूस्टर डोज। पहले अपने आप को डॉक्टर को दिखाएं, कफ सिरप और एंटीबायोटिक वगैरह वो देंगे, जैसे ठीक हो जाए फिर आप वैक्सीनेशन के बारे में सोच सकते हो, क्योंकि अभी लग रहा है कि within a month government 45 to 60 वालों को भी बूस्टर डोज लगाना शुरू कर देगी,
जी। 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 एक चीज़ और भी है, यहाँ जिनको पहले ज़रूरत है उस एतबार से पहले उनको बूस्टर डोज दी जा रही है। जैसा कि डॉक्टर साहब ने भी बताया कि हेल्थ वर्कर्स जो हैं, फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स, जिसमें डॉक्टर्स भी हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है और सफाई कर्मचारी हैं, दूसरे जो अमला है जी एक्सपोज होते हैं, उन लोगों को पहले दिया जा रहा है।
जो ज़्यादा एक्सपोज्ड होते हैं।
उसके बाद फिर ऐसे अफराद हैं जो सिक्सटी से अबव हैं, यानी साठ साल से ज़्यादा हैं, उनको पहले फ़ौक़ियत दी जा रही है। और आपका भी नंबर आएगा, ज़रूर आपको बूस्टर डोज मिलेगी। और अगर आपने दोनों वैक्सीन्स लगवा ली हैं, वैक्सीनेशन आपका मुकम्मल हो गया है, तो तब भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि प्रोग्राम के शुरुआत में Dr Lokaish kumar ने बताया था कि अगर आपने पूरी तरह से वैक्सीनेशन कराया है तो उसमें फिर अगर आप इन्फेक्टेड हो भी जाते हैं कोरोना से तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि साइन और सिम्टम्स इतने सीवियर नहीं रहे हैं उसकी वजह से। और आप कुछ मेडिसिन लेके थोड़ा सा आराम करके अपने आप को आइसोलेट करके जो है ठीक हो सकते हैं। तो वैक्सीनेशन बहुत ज़रूरी है। ये बात की बात है कि बूस्टर डोज जो है जब आपका नंबर आएगा तब आपको मिल जाएगी।
आने वाले टाइम में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको बिल्कुल डीरेगुलेट करने वाली है।
हम्म।
मार्केट में भी बहुत अफोर्डेबल रेट्स पर अभी कह रहे हैं कि टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ में अवेलेबल हो जाएगी।
हम्म। जी।
जिसको भी वैक्सीन लगानी हो, जैसे फ्लू का टीका लोग लगवाते हैं, एनुअली लगवाते हैं, जो ज़्यादा हाई रिस्क ग्रुप है उनके लिए हम एडवाइस करते हैं कि फ्लू का टीका हर साल लगवाओ, क्योंकि ये जो वायरस है इसमें ना म्यूटेशन होते हैं, तो म्यूटेशन होने की वजह से इसके बूस्टर डोज की ज़रूरत पड़ रही है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी जी।
अदरवाइज म्यूटेशन ना हो तो इसमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी।
उसकी ज़रूरत ही नहीं है फिर।
इसमें चेंजेस हो जाते हैं तो न्यू वैक्सीन जो आती है न्यू स्ट्रेन के अगेंस्ट होती है,
जी। जी। अच्छा, वैक्सीनेशन के हवाले से एक बात जानना चाह रहे थे। कई बार ऐसा होता है कि जो बच्चों का वैक्सीनेशन शेड्यूल है पूरा, जो टीकाकारी होती है उनकी, कई बार वो अधूरी रह जाती है। और जैसे याद आया कि ये टीका तो रह गया, तो क्या उसको वो उम्र निकलने के बाद भी लगवाया जा सकता है?
लगवा सकते हैं, लगवा सकते हैं।
हम्म।
कैचअप इम्यूनाइजेशन बोलते हैं उसे हम।
जी।
गवर्नमेंट का वो है कि कैचअप इम्यूनाइजेशन के अंतर्गत जो रह गए हैं वो लगवा सकते हैं,
हम्म। वो लगवा सकते हैं, चाहे उम्र बच्चे की को कितनी हो निकल जाए।
निकल जाए कोई। हाँ,
जी। और इस बीच में एक और कॉलर है लाइन पर, उनसे बात करते हैं। हेलो।
अस्सलाम।
जी, वालेकुम अस्सलाम।
हम अलसना तहसील शेगांव जिला बुल्ढाना से बात कर रहे हैं, यास्मीन खानम।
तो यास्मीन खान जी जी जी, अच्छा जी, खैर मकदम है आपका इस प्रोग्राम में।
अबरार खान साहब की बहू बोल रही है, जुबिया की अम्मी। <laughs>
और क्या जानना चाहती हैं आप यास्मीन साहिबा?
हाँ हाँ, और सब ठीक है?
जी सब ठीक है, आपकी दुआ है।
हम दो जी, सवाल दो करना चाहते हैं डॉक्टर साहब से।
बिल्कुल कीजिए।
पेरिकार्डियम क्या होता है, इसका इलाज आसान कैसे किया जा सकता है?
अच्छा।
और दूसरा सवाल, अक्सर फेफड़ों में खून के धब्बे जमा हो जाते हैं और सांस लेने में तकलीफ होती है, इसकी क्या वजह होती है?
हम्म। हम्म, देखिए क्लास से शुरू हो गई है डॉक्टर साहब के।
तो डॉक्टर साहब को नमस्ते।
जी।
नमस्ते। ऐसा है कि जो पेरिकार्डियम है वो हमारा जो हार्ट होता है, हार्ट के चार तरफ की जो लेयर होती है उसको हम पेरिकार्डियम बोलते हैं।
जी। जी। जी।
तो इसमें जब कभी इन्फेक्शन हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसे हम पेरिकार्डाइटिस बोलते हैं। तो पेरिकार्डाइटिस कई तरीके की होती है। उसकी वजह से क्या होता है कि पल्मोनरी वेन्स जो होती हैं लंग्स में जो ब्लड लेके आती हैं उनमें प्रेशर बढ़ जाता है। प्रेशर बढ़ने की वजह से कई बार ब्लड बलगम के साथ ब्लड आ जाता है, है ना।
जी।
इसके लिए आपको कार्डियोलॉजिस्ट से कंसल्ट करना चाहिए। उसकी कुछ दवाइयाँ चलती हैं, वो रेगुलर खानी है, और दवाइयाँ खाएंगे तो वो कंट्रोल रहेगा, है ना।
जी।
हम्म।
जी।
और दूसरा सवाल क्या था आपका, वो भी दोहरा दीजिए।
अक्सर फेफड़ों में खून के धब्बे जमा हो जाते हैं और सांस लेने में तकलीफ होती है, तो इसकी क्या वजह हो सकती है?
हम्म।
देखो, जो फेफड़ों में जो बल, ब्लड जमा है, आप बता रहे स्पॉट्स हैं, है ना, तो इसको जैसे पल्मोनरी हेमरेज बोलते हैं हम, है ना, या ब्लड क्लॉट्स भी हो सकते हैं।
जी। हम्म।
हम्म।
तो इसके लिए आपको दवाई डॉक्टर के अनुसार ही दवाई खानी है।
जी।
और जब लंग में कुछ भी इन्फेक्शन होगा या कुछ भी लंग प्रॉपर काम नहीं करेगा तो लंग की कैपेसिटी कम हो जाएगी।
जी।
लंग कैपेसिटी कम होगी तो उतनी ऑक्सीजन जनरेट नहीं करेगी। तो आप जैसे बता रहे हो चलने पे सांस फूल रहा है, है ना, जब भी एग्जर्शन करोगे तो सांस फूलेगा, रेस्ट पे नहीं फूलेगा।
जी। जी, इसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ होती है।
हाँ, रेस्ट पे नहीं फूलेगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट है आप ज़्यादा एग्जर्शन ना करें। दूसरी चीज़, रात को जब सोएं तो हेड अप रखें, मतलब सिर के नीचे एक दो पिलो लगा के रखें,
हम्म।
जी।
है ना, तो बिल्कुल सीधा लेटोगे तो सांस ज़्यादा फूलेगी लेटने पर।
हम्म। सर को थोड़ा सा ऊंचा करके रखना है।
हम्म। जी, जी।
जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। और ये जैसे अभी आपसे दरियाफ्त कर रहे थे कि लंग्स में या फेफड़ों में जो है खून के धब्बे या पैचेस हो जाते हैं, तो क्या लंग कैंसर में भी ये हो सकता है ऐसा?
हो सकता है, पर जो अभी कॉलर था उनको मेरे को लगता है पेरिकार्डाइटिस था, कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस बोलते हैं, तो उसमें ऐसा हो जाता है, पल्मोनरी हेमरेज वगैरह हो सकती है, या वाल्वुलर हार्ट डिजीज़ भी हो सकती है, हार्ट के वाल्व में दिक्कत हो।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
और जो लंग कैंसर की आप बात कर रहे हो, लंग कैंसर में जनरली हम देखते हैं कि सडनली लंग कैंसर, कैंसर क्या है, एबनॉर्मल ग्रोथ करने वाली सेल्स होती हैं, वो किसी भी ऑर्गन के अंदर हो सकती हैं।
हम्म। जी जी।
तो उसमें वेट लॉस होता है, फीवर भी आ सकता है और ब्लड आ सकता है, ब्लड भी आ सकता है यदि वो ब्रोंकस को इन्वॉल्व कर रहा है।
हम्म। अच्छा। जी।
ब्रोंकस जो को इन्वॉल्व करने की वजह से डैमेज हो जाता है, ब्लड आ जाता है। तो इसका जो इलाज है डिपेंड करता है आपकी स्टेज क्या है।
हम्म।
यदि वो कैंसर कोई पर्टिकुलर लोब में है तो उसको हम लोबेक्टोमी सर्जरी करके भी निकाल सकते हैं और उसके बाद उसकी कीमोथेरेपी कर सकते हैं।
जी। अच्छा। तो एक्सरसाइज करके उसको निकाल देते हैं।
हाँ, सर्जरी हाँ, सर्जरी करके।
जी। जी।
और इसका सिविरिटी क्या है हमें पता लगता है पेट स्कैन से।
अच्छा।
पेट स्कैन से और कौन सा कैंसर है वो हम पैथोलॉजिकल हम जानना चाहते हैं कि हर कैंसर की अपनी एक विशेषता होती है कि कि वो किस तरह से स्प्रेड करेगा फ्यूचर में और कौन सी दवाई चलानी है उस पर।
जी। हम्म। हम्म, नौइयत होती है जी। हम्म। हम्म।
एडिनोकार्सिनोमा है, स्क्वेमस सेल्स कार्सिनोमा, बहुत तरह के होते हैं, स्मॉल सेल कार्सिनोमा है, हर एक का अपनी एक उस हिसाब से स्प्रेड करता है।
जी। हम्म। मतलब बेनाइन है या मैलिग्नेंट है?
हाँ हाँ, बेनाइन मैलिग्नेंट कैंसर हम मैलिग्नेंट को ही बोलते हैं।
हम्म मैलिग्नेंट को ही जी जी।
हाँ, बेनाइन को तो ट्यूमर बोलते हैं।
ट्यूमर जी। और एक बड़ा अहम सवाल है हमारा और मालूमात के हिसाब से भी बड़ी अहमियत रखता है ये। आयुष्मान भारत की हम बात करना चाहेंगे क्योंकि हुकूमत हिंद ने ये जो स्कीम चलाई है ये ख़ास तौर पे ऐसे अफराद के लिए जो बिलो पावर्टी लाइन, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो वीकर सेक्शन से आते हैं इकोनॉमिकली, तो इसके मुतालिक थोड़ा सा हम जानना चाहते हैं कि क्या स्कीम है, किस तरह से इसका फ़ायदा उठा सकता है अवाम।
देखो, जो आयुष्मान भारत स्कीम है, अभी तक जो हमने देखा है कि सरकार ने 2011 में जो पॉपुलेशन सर्वे किया था उसमें से भी डाटा को निकाला कि जो कुछ ग्रुप्स हैं जो गरीब लोग थे या कुछ पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, उनको एक बेनिफिशरी बना दे उन फैमिली को।
जी। हम्म। हम्म।
इसमें अप्रॉक्स 11 करोड़ फैमिली हैं जो आयुष्मान फैमिली के बेनिफिशरी हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और सरकार ने बोला है कि एक साल तक के अंदर आपको पाँच लाख का आपका बीमा मिलेगा, अप टू फाइव लैक्स।
अच्छा। जी।
और वो एक बार उसको अपना वो लेटर भेजें गवर्नमेंट ने, स्टेट गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसके घर पर, उस लेटर को ले जा करके और आधार कार्ड को ले जा करके जो भी निकटतम जो भी सेंटर है वहाँ जाके अपना फिंगर प्रिंटिंग केवाईसी करवा करके उसका एक कार्ड बनता है जिसको हम बोलते हैं गोल्डन कार्ड।
जी। हम्म। हम्म। जी। अच्छा।
और एक बार गोल्डन कार्ड बन जाता है वो उसका फिर बार बार रिपीट हर साल बनवाने की ज़रूरत नहीं होती, वही कार्ड हमेशा चलता है।
हम्म। अच्छा।
और उस फैमिली का पाँच साल तक का सारी बीमारियों का इलाज फ्री होता है।
हम्म।
लेकिन इसमें एक कन्फ्यूजन है, सरकार ने क्या किया है कि कुछ बीमारी सरकार ने गवर्नमेंट हॉस्पिटल को के लिए रिजर्व रखी है, कुछ बीमारी प्राइवेट हॉस्पिटल के लिए दी है।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
जनरली जो कॉम्प्लिकेटेड बीमारी है, कुछ बड़ी सर्जरी है या उस तरह की वो उन्होंने प्राइवेट हॉस्पिटल के लिए करी है।
हम्म। जी। हम्म।
तो पेशेंट को इसमें हॉस्पिटल भी जो है, प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी है ना, ऐसा कि नहीं है कि पूरा पूरा हॉस्पिटल एम्पैनल्ड है।
जी। हम्म।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसमें पूरी आज़ादी दी है हॉस्पिटल्स को, आप चाहो जिस स्पेशलिटी को आप आयुष्मान भारत के पैनल पे लेना चाहो आप ले सकते हो।
जी।
किसी हॉस्पिटल ने पूरा पूरा हॉस्पिटल पैनल कराया अपना, किसी ने सिर्फ आई का डिपार्टमेंट कराया पैनल पर, हाँ, किसी ने सर्जरी डिपार्टमेंट कराया, किसी ने कैंसर डिपार्टमेंट कराया है।
जी। हम्म, पर्टिकुलर कोई एक डिपार्टमेंट। जी। जी।
तो और सरकार ने पैकेज डिसाइड करे हैं, उन पैकेज के अंदर ये पेशेंट यदि फिट बैठता है, पेशेंट आता है, जैसे मान लो किसी के पेट में दर्द होता है, उसने अल्ट्रासाउंड कराया, उसमें गॉल ब्लैडर में स्टोन आया और डॉक्टर ने बोला अब आपका ऑपरेशन करना पड़ेगा, तो आप सारी रिपोर्ट्स वगैरह ले जा करके गॉल ब्लैडर सर्जरी आप प्राइवेट हॉस्पिटल में किसी में भी करा सकते हो, तो आपका कोई पैसा नहीं लगेगा।
अच्छा। जी। जी। हम्म। अच्छा। हम्म।
कई बार क्या होता है, पेशेंट आते हैं सीधे कि मेरे पेट में दर्द है, मेरा इलाज कर दो, इस तरीके का इसमें प्रावधान नहीं है।
हम्म। जी।
इसमें सरकार चाहती है कि जो गंभीर बीमारी है या किसी पैसे की कमी की वजह से अपना ऑपरेशन नहीं कराना सकता, किसी का हार्ट अटैक आया है उसमें स्टेंट नहीं डलवा सकता, वो सारे आप प्राइवेट हॉस्पिटल में आपका इलाज हो जाएगा।
करा सकते हैं जी, मजबूर हैं। जी। जी। अच्छा।
और जनरल जैसे फीवर वगैरह कॉमन बीमारियां हैं, किसी को नॉर्मल यूरिन इन्फेक्शन हो गया, पेट में दर्द हो गया, लूज मोशन हो गया नॉर्मल, वो सारी बीमारी सरकार ने गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर रिजर्व रखी है।
हम्म। जी। हम्म। हाँ, बहुत से अब सरकारी हॉस्पिटल हैं, वहाँ भी जाके आप फ्री इलाज जो है वो आपको मुहैया है, उसका बेनिफिट या उसका फ़ायदा भी आप उठा सकते हैं। और अगर कोई ज़्यादा सीरियस बीमारी है, बहुत ज़्यादा
और सरकार ने एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है वन फोर ट्रिपल फाइव।
जी।
यदि किसी को लगता है कि मैं इसका बेनिफिशरी हूँ या नहीं हूँ आयुष्मान भारत का, तो वन फोर ट्रिपल फाइव पे कॉल करके भी वो कुछ आपसे डिटेल मांगेंगे, आपका नाम, एड्रेस वगैरह, फादर नेम, वो आप भी पता कर सकते हैं कि आप बेनिफिशरी है कि नहीं।
हम्म। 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 जी। जी।
इससे आप ये भी पता कर सकते हैं आपके निकटतम आपका हॉस्पिटल कौन सा पैनल पर है, पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के अंदर आपको किस हॉस्पिटल में जाना चाहिए, वो आपका हेल्पलाइन नंबर है, ट्वेंटी फोर आवर्स है और बहुत आ, पूरा हेल्पफुल रहेगा ये।
हम्म। हम्म। जी। जी। तो तमाम तर मालूमात आपने दी हमारे इस प्रोग्राम में, और ओमिक्रॉन और Covid का भी आपने हवाला दिया, उस मुतालिक भी बताया, वैक्सीनेशन के हवाले से बात हुई, सांस की कई मुख्तलिफ बीमारियां जो उन पर भी बात की। लेकिन जाने से पहले, इस प्रोग्राम में इजाज़त लेने से पहले हम चाहेंगे कि आप हमारे सुनने वालों को क्या पैगाम देना चाहते हैं कि वो अपनी सेहत को जो है बरकरार रखें और ये कोरोना के अलावा भी दीगर बीमारियों से भी वो महफूज रह सकें।
मैं आप सभी को यही संदेश देना चाहूँगा कि कोरोना अभी गया नहीं है, नंबर एक चीज़, ये ना सोचें कि कोरोना चला गया है। तो कोरोना के लिए एहतियातन जो भी सरकार ने गाइडलाइंस जारी करी है, मास्क के लिए, हैंड सैनिटाइजेशन के लिए, ये सारे आप करते रहिए।
जी। जी।
दूसरी चीज़, कभी भी सेल्फ मेडिकेशन ना करें कि सेल्फ मेडिकेशन कुछ भी होता है सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, उससे बीमारी पता नहीं कि आपके अंदर क्या बीमारी चल रही है और बढ़ जाती है।
जी।
और डॉक्टर के अनुसार ही आप ट्रीटमेंट लें और डॉक्टर जब बोलें आपका कोर्स पूरा हो गया है तभी आप दवाएं बंद करें।
जी। कहने का मकसद ये है।
Dr Lokaish kumar Garg साहब का कि सेल्फ मेडिकेशन से बचना चाहिए, ख़ुद दवा नहीं लेनी चाहिए। और देखिए कहा भी जाता है नीम हकीम ख़तरा जान, तो इस बात से भी बचना चाहिए। और आप गए, आपने केमिस्ट शॉप से एक टैबलेट या एक टिकिया ख़रीदी और वो खा ली, तो इस चीज़ से बचना चाहिए, गुरेज करना चाहिए। अगर आपको कोई परेशानी है, दुश्वारी है, तो आप डॉक्टर से रुजू करें। बाकायदगी से डायग्नोसिस होने के बाद उसका इलाज हो जाएगा और आपकी जो सेहत है वो मादूम नहीं होगी और आप महफूज रहेंगे किसी भी तरह की बीमारी से। तो सबसे बड़ी बात जो निकल कर आती है वो यही है कि साफ़ सफाई का ख्याल रखें। और मौजूदा तनाजुर में अगर बात की जाए तो मास्क, सैनिटाइजेशन और समाजी दूरी, इनका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है अगर आप चाहते हैं कि आपकी सेहत बरकरार रहे। और इस हवाले से जो भी मालूमात डॉक्टर लोकेश आपने दी, बड़ी उम्दा मालूमात थी और यकीन करते हैं हम, हमें उम्मीद है कि हमारे तमाम सामीन इससे ज़रूर इस्तिफ़ादा करेंगे। आपका स्टूडियो में तशरीफ़ लाने के लिए हम शुक्रिया अदा करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you.
और कभी वक्त मिलेगा तो आपको फिर मौका देंगे। तो सामीन, ये, ये थे आज के हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर लोकेश कुमार गर्ग साहब, सीनियर पल्मोनोलॉजिस्ट, चेस्ट और टीबी स्पेशलिस्ट। और आज हम बात कर रहे थे बढ़ती सांस से मुतालिक बीमारियां और Covid वबा, इस हवाले से बड़ी उम्दा मालूमात डॉक्टर साहब ने हमें दी। और आइंदा किसी प्रोग्राम में एक और मौजू के साथ हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे और उस पर बातचीत की जाएगी। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान नईम को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।
जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते।
फूल खिलते हैं, लोग मिलते हैं, फूल खिलते हैं, लोग मिलते हैं, मगर पतझड़ में जो फूल मुरझा जाते हैं, वो बहारों के आने से खिलते नहीं। कुछ लोग एक रोज जो बिछड़ जाते हैं, वो हजारों के आने से मिलते नहीं। उम्र भर चाहे कोई पुकारा करे उनका।
सेहत और ज़िंदगी सिलसिले के तहत अभी आप सुन रहे थे hello doctor live phone in program. आज का मौजू था बढ़ती सांस से मुतालिक बीमारियां और Covid वबा। हमारे एक्सपर्ट थे Dr Lokaish kumar Garg, senior pulmonologist, chest और टीबी स्पेशलिस्ट। गंगा जमनी तहजीब के अक्कास Urdu Service की नशरियात आप ऑल इंडिया रेडियो की नेबरहुड सर्विस वन से समाअत कर रहे हैं। ये नशरियात डी आर एम एक हज़ार इकहत्तर, news on A I R app और डी डी फ्री डिश पर भी दस्तयाब हैं।